नमस्कार स्टूडेंट, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा सरफेस एरिया पर एक बहुत अच्छा कंसेप्ट। ठीक है, आपको पता हो सकता है, यदि पता है तो बहुत अच्छी बात है और पता नहीं है तो आज बहुत अच्छी चीज़ आप समझने की कोशिश करेंगे यहाँ से। अब आपके प्री बोर्ड एग्जाम आने वाले हैं और मेरे साथ अब आप रिवीजन करना शुरू कर दें। ठीक है, मैं आपको 10th class के बच्चों को रिवीजन कराने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ। ठीक है, इनको समझने की कोशिश करेंगे। पिछले 5 साल के हम क्वेश्चन कर लेते हैं तो रियली हमारे बहुत बेनिफिट रहेगा, हमें पता लग जाएगा किस तरह के क्वेश्चन बोर्ड एग्जामिनेशन में आते हैं। ठीक है, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कोन के ऊपर एक क्वेश्चन। कोन की हाइट आपको दे रखी है, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन क्रिएट हो सकते हैं। हम केवल ये क्वेश्चन ही नहीं करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कंसेप्ट को। ठीक है ना, एक कोन आपको दे रखा है, इस कोन की हाइट 12 सेंटीमीटर दे रखी है और ये बेस जो है वो 6 सेंटीमीटर की रेडियस का दे रखा है। इस कोन को यहाँ 4 हाइट से कट कर दिया जाता है। ठीक है, इसको हटा दिया जाए, इसको हटा दिया जाए तो नीचे क्या बन जाएगा, क्या बोलते हैं इसको, frustum of cone. ठीक है, इस तरह का पोर्शन बन जाएगा आपके पास, है ना, और इसे बोलते हैं हम frustum of cone. इस तरह का बन जाएगा। जब हम ऊपर से इस पार्ट को हटाएंगे तो इस तरह का फ्रस्टम बन जाएगा ना। ठीक है, हमें बताना है कि इस फ्रस्टम का टोटल सरफेस एरिया क्या निकल के आएगा। लेकिन टोटल सरफेस एरिया हम कब निकाल सकते हैं, तभी निकाल सकते हैं जब हमें ये बेस रेडियस पता हो, ये रेडियस पता हो, साथ में ये रेडियस भी पता हो। ठीक है, यहाँ पर हमें ये रेडियस गिवन नहीं है। नई बात हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि जब हमारे पास ये रेडियस पता हो, यहाँ से यहाँ तक की हाइट पता हो, ये ऊपर की हाइट पता हो, तो ये रेडियस कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, यहाँ पर दो ट्रायंगल बनते हैं और दो ट्रायंगल सिमिलर ट्रायंगल बनते हैं। एक ट्रायंगल ले सकते हैं इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल ले लें, बड़ा ट्रायंगल ले लें पहले। In triangle ANC, in triangle ANC and triangle, दूसरा ट्रायंगल कौन सा है, ये छोटा ट्रायंगल है AMQ, AMQ। आप इसमें देखोगे कि ये एंगल जो है दोनों में कॉमन है। ठीक है, आप लिख सकते हो कि एंगल जो A है वो क्या है, कॉमन है। ठीक है, और ये लाइन इसके पैरेलल थी तो आप ये भी कह सकते हो कि ये एंगल दोनों इक्वल है, एंगल M और एंगल N दोनों 90 डिग्री है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि बाई ए सिमिलरिटी ये triangle ANC similar to triangle क्या होगा, AMQ होगा। ध्यान रखना, यदि क्वेश्चन आपका 3 या 4 नंबर का है तो इस तरह से यदि एक दो लाइन लिख देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कई बार स्टूडेंट डायरेक्ट लिख देता है कि triangle this is similar to this triangle, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर ऐसा लिखना मैं समझता हूँ ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप प्रूव कर दें कि दो ट्रायंगल सिमिलर क्यों है। ठीक है, अब जब आपने दो ट्रायंगल सिमिलर प्रूव कर दिए, कौन सा ट्रायंगल, ये बड़े वाला ट्रायंगल, ठीक है, और ये छोटा ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल आपने सिमिलर प्रूव कर दिए हैं, तो इसमें आप सिमिलरिटी लगाकर आप इस रेडियस को निकाल सकते हो। मान लेता हूं ये रेडियस आपके पास R2 है और ये रेडियस हमारे पास R1 है, ठीक। हम ये कह सकते हैं कि इस कंडीशन में बाय सिमिलरिटी रिलेशन से हमारे पास सिमिलरिटी जो कंडीशन है उसे लिख सकते हैं कि R1 upon R2, ठीक है, बड़े ट्रायंगल में ये साइड और छोटे ट्रायंगल में ये साइड, ठीक है, और बड़े ट्रायंगल में ये साइड ध्यान रखना, यहां से लेकर यहां तक कितना आएगा AN upon छोटे ट्रायंगल में ये साइड यहां से लेकर यहां तक AM, AN upon क्या आएगा, AM आएगा, ठीक है। हमें यहां पर R1 given है, R2 में निकालना है और हमें यहां पर AN given है और AM given है, तो लिख सकते हैं R1 कितना हमारे पास 6 है, यहां पर ये R2 रहने दें, और AN कितना हमारे पास, AM हमारे पास 12 है और AM हमारे पास 4 है, ठीक है। तो हम यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 12 R2 equal to 6 into 4, और जब हम R2 निकालेंगे तो आ जाएगा 6 इंटू 4 अपॉन 12, ठीक है। और R2 हमारे पास जो निकल के आ जाएगा वो निकल के आ जाएगा, ये जाएगा 2 टाइम और इसे 2 से कैंसिल हो जाएगा, तो R2 हमारे पास 2 आ जाएगा, ठीक है। R2 हमारे पास 2 आ गया। हमें जो ये फ्रस्टम का ऊपर वाला रेडियस है पता लग चुका है, फ्रस्टम का नीचे वाला रेडियस हमें गिवन था। अब हम यहां से लेकर यहां तक की हाइट भी निकाल सकते हैं। हम निकाल सकते हैं कि m और n हमारे पास कितना होगा, पूरा यहां से यहां तक कितना था हमारे पास 12 था, और यहां से यहां तक कितना है ये 4 है, तो हम कह सकते हैं कि mn जो है 12 माइनस 4 जो है कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। अब आपको ये बात बहुत अच्छी तरह से पता है कि यहां से यहां तक जो हाइट है हमारे पास फ्रस्टम की वो पता लग गई जो 8 है, है ना। और इस फ्रस्टम की नीचे वाले रेडियस R1 पता है, ऊपर वाले रेडियस R2 पता है, तो इसका टोटल सरफेस एरिया निकालने का हमारे पास एक फॉर्मूला होता है। क्या फॉर्मूला है? Total surface area of the frustum, ठीक है। Curve surface area of the frustum क्या होगा? आपके पास खाली ये वाला एरिया निकालना चाहते हैं, that is a curve surface area. क्या होता है वो? होता है हमारे पास कर्व सरफेस एरिया पाई, ध्यान रखना, pi L R1 plus R2, ठीक है, ये आएगा। और प्लस नीचे वाला एरिया निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, पाई R1 square, और ऊपर वाला एरिया निकालेंगे तो पाई R2 square आ जाएगा। तो इस तरह से टोटल सरफेस एरिया निकल के आ जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना ये कर्व सरफेस एरिया होता है pi L R1 plus R2 और plus pi R1 square plus pi R2 square. लेकिन अब प्रॉब्लम ये क्रिएट हो गई, इसमें एल और कहीं से आ गया, ठीक है। एल क्या होता है, ध्यान रखना है स्टूडेंट, इसको यहां से यहां तक की जो हाइट होती है स्लैंट हाइट, इसको हम एल कहते हैं। ये कोन का ये पार्ट ध्यान रखना, यहां से लेकर यहां तक QC जो है वो हमारे पास क्या है, एल है। अब एल निकालने का हमारे पास फॉर्मूला होता है, क्या फॉर्मूला होता है? जब हमारे पास यहां से यहां तक एच पता हो, R1 पता हो और R2 पता हो, तो क्या हम एल निकाल सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखना हमें एल निकालने का फॉर्मूला होता है, एल इक्वल टू होता है under root of ठीक, R1 square sorry h square plus R1 minus R2 square, याद रहेगा। ये फॉर्मूला याद हो हमें, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखनी है, frustum of cones के फॉर्मूला जरूर याद है कि टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, एल निकालने के क्या फॉर्मूला होता है। यदि सही तरह से हमें फॉर्मूला याद होते हैं तो क्वेश्चन निश्चित 4 नंबर का हम बहुत ईजी तरह सॉल्व कर पाते हैं, ठीक है। अधिकतर क्वेश्चन जो आता है ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं आता, बहुत ईजी क्वेश्चन आता है, ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आता है। यदि आपको फॉर्मूला पता है तो आप क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर लोगे। यहाँ पर हम एल निकाल सकते हैं। एल क्या हमारे पास, एल हो जाएगा हमारे पास एच स्क्वायर, एच कितना हमारा 8 है, तो हम लिखेंगे इसे 8 square plus R1 minus R2। What is R1? R1 6 है, 6 माइनस R2 2 है, तो ये हो जाएगा स्क्वायर, तो एल हमारे पास हो जाएगा, ये हो जाएगा 64 प्लस यहाँ पर बचेगा हमारे पास 4 16, ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 70 80, तो एल हो जाएगा √80, ठीक है। और √80 को लिख सकते हो आप, इसको लिख सकते हो आप, लिख लें इसको 16 इंटू 5 लिख सकते हो, 16 को रूट से बाहर करेंगे तो 4 आ जाएगा, तो एल जो है 4√5 लिख सकते हो, ठीक है। और देखो उसने एक बात दे रखी है कि √5 की वैल्यू को इतना पुट करें, ये क्वेश्चन में दे रखा है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब √5 कहीं ना कहीं क्वेश्चन में आएगा, तो आपने √5 की वैल्यू यहाँ पर पुट कर कर एल की वैल्यू पूरी तरह से निकाल सकते हो। अब आपको एल पता लग गया, आपको R1 पता है, R2 पता है, ठीक है, तो आप इसका क्या निकाल सकते हो, टोटल सरफेस एरिया निकाल सकते हो। लिखिए टोटल सरफेस एरिया, तो टोटल सरफेस एरिया आ जाएगा हमारे पास पाई एल, एल कितना आ गया हमारे पास, आ गया सर 4√5, ठीक है। L R1 plus R2, R1 कितना है 6 प्लस R2 कितना है 2, ठीक है, plus pi R1 square, R1 means 6 square plus pi R2 square means 2 square, ठीक है। अब आप इसे सॉल्व कर सकते हो, इसे सॉल्व करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं होता है, आप सॉल्व कर लें, इसकी कैलकुलेशन अपने आप कर सकते हो। आप यहाँ पर लिख लें 22/7। आप इसने कहा है कि पाई की वैल्यू ये पुट करें, आप चाहो तो पाई की वैल्यू 3.14 भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, और चाहो तो आप यही पुट कर सकते हो, ठीक है। हाँ, यहाँ पर आ गया 22/7, यहाँ पर आ जाएगा 4 इंटू आप पाई की से √5 वैल्यू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा 2.3236 इंटू यहाँ पर जो हो जाएगा वो 8 आ जाएगा, प्लस ये 36 इंटू 22 ओवर क्या आएगा। आप देखो यहाँ पर 22/7 कॉमन ले लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। आप यहाँ से पाई कॉमन ले लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, पाई कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 36 प्लस 2 2 या 4, इतना आ जाएगा, कैलकुलेशन ज़्यादा ईजी हो जाएगी। और इस पाई की जगह पर हम क्या पुट कर सकते हैं, 22/7 पुट कर सकते हैं और इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। नई बात हमने आज क्या सीख ली, नई बात ये सीखी है हमने, ध्यान रखना कि ये रेडियस पता हो, ठीक है, और यहाँ से यहाँ तक टोटल हाइट पता हो और ऊपर से कोन कट कर दिया जाए तो इस तरह का एक फ्रस्टम क्रिएट होगा। और उस कंडीशन में यहाँ से आर कैसे निकालेंगे, ठीक है। कई बार यहाँ पर R1 और R2 direct नहीं गिवन होती, यहाँ पर इनडायरेक्टली आपने क्या निकाली, R2 की वैल्यू निकाली। जब आपको R2 पता लग गया तो आपने क्या निकाला, स्लैंट हाइट पता किया। स्लैंट हाइट का ये फॉर्मूला याद रखना है हमें कि स्लैंट हाइट का फॉर्मूला हमारे पास ये होगा, ठीक है। और यहाँ पर R2 लगाने के लिए हमने क्या करा, ये दो ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करा, ये बड़ा वाला छोटा वाला ट्रायंगल और बड़े वाला ट्रायंगल को हमने क्या कर दिया है, सिमिलर प्रूव कर दिया है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी कि मैंने क्या किया है। आप इसे सॉल्व करिएगा, ठीक है, जरूर सॉल्व करना। इसके बाद मैं आपके क्वेश्चन एक दूसरी साल का और दे रहा हूँ, ठीक है, उस क्वेश्चन को आप जरूर सॉल्व करें और उसके आंसर को पब्लिकली कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक है। और यदि कोई बात आती है तो मेरे साथ बात करते रहें, ठीक है। लाइक डिसलाइक इस वीडियो पर जरूर करें। व्यू बहुत आते हैं लेकिन लाइक डिसलाइक कम आते हैं। एक्चुअली लाइक और डिसलाइक का दोनों का सम जो है वो नंबर ऑफ the view के बराबर आ जाना चाहिए, ठीक है। पर ऐसा होता नहीं है, हजारों व्यू में आए या सैकड़ों व्यू आए लेकिन लाइक डिसलाइक कम आते हैं, ठीक है। तो लाइक डिसलाइक जरूर किया करो। आपको डिसलाइक करना है तो डिसलाइक करो, लाइक करना है तो लाइक करो, जिसे लेकर हम लोगों को पता लगेगा बात आपको समझ में आ रही है या नहीं आ रही है। एक क्वेश्चन दे रहा हूं, उस क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करिएगा। स्टूडेंट, ये क्वेश्चन 2015 में बोर्ड में आया हुआ है। आप देख रहे हो कि इस क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि राइट ट्रायंगल है और इस राइट ट्रायंगल आपको पेरीमीटर गिवन है और इसका हाइपोटेनस गिवन है। आप देख रहे हो कि इस तरह का क्वेश्चन हमारे किसी बुक में तो है नहीं, एनसीईआरटी में तो नहीं है, ठीक है। सरफेस एरिया वॉल्यूम है, न तो यहाँ पर कोन बनना है, ना स्फीयर बनना है, ना कोई क्यूबॉइड बनना है, ठीक है। ये ट्रायंगल के संबंधित बात पूछ रहा है, एरिया पूछ रहा है। अब हमने किसी पुरानी क्लास के अंदर पढ़ा हुआ कि ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, और इस तरह का क्वेश्चन देखो कई तरह से ले रहा है। ये Quadratic Equation बनाएगी, आप इसे Quadratic Equation का क्वेश्चन भी कह सकते हो, ठीक है। और इसमें मान लेता हूँ ये साइड आपको x है और ये साइड आपको क्या है, y है। इस पूरे का पेरीमीटर आपको गिवन है, ठीक है, और साथ में ये हाइपोटेनस गिवन है। आपको बताना है कि इसका जो है एरिया क्या बनेगा। मैं ये कह सकता हूँ ये क्वेश्चन जो है Quadratic Equation का हो सकता है, ठीक है। Quadratic Equation का इस क्वेश्चन को मान सकते हैं। आप जरा सॉल्व करके मुझे बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हुआ, इस पूरे ट्रायंगल का एरिया क्या हुआ, बता सकते हो क्या? एक बार ट्राई करिए, कोशिश करिएगा, जरूर कोशिश करें और आंसर को पब्लिकली कमेंट बॉक्स में लिखने की कोशिश करें। मैं हिंट दे दूं थोड़ी सी, चलो दे देता हूँ। आपको यहाँ पर दे रखा है कि x plus y plus 25 जो है मिलाकर कितना दे रखा है, 60 दे रखा है, ठीक है। तो आप यहाँ से x plus Y कह सकते हो 25, sorry 60 minus 25, और आप यहाँ से y की वैल्यू निकाल सकते हो। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 5 और ये 35 माइनस का x। ये आपके पास y की वैल्यू आ गई और इनमें एक रिलेशन क्रिएट होगा। क्या क्रिएट होगा कि x square plus y square equal to कितना आएगा, 25 होगा। आप यहाँ पर y की वैल्यू पुट कर दो, है कर सकते हो ना। उसके बाद x की वैल्यू निकाल लो। जब आपको x और y पता, x पता लग जाए तो y पता कर लेना, तो ट्रायंगल एरिया तो पता लग ही जाएगा ना। जरूर करिए। और हाँ, बोर्ड आपके नज़दीक आ चुका है, ज़्यादा दिन नहीं है, इसलिए मेरे से बात करते रहिए, अपनी प्रॉब्लम को मेरे साथ शेयर करते रहिए। मैं अब आपको रिवाइज कराने की कोशिश करूंगा, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं उन्हें अपलोड करता रहूँगा, ठीक है। अपना ध्यान रखिए और किसी तरह की टेंशन नहीं लेना है, मन लगा के पढ़ाई करनी है। किसी तरह के टेंशन लेने से कोई समस्या सॉल्व नहीं होंगी, केवल समस्याएं बढ़ सकती हैं टेंशन लेने से, ठीक है। मस्त रहिए, अच्छा खान पान रखिए और अपनी पढ़ाई रेगुलर करिए। Thank you very much, thank you.